नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार त्रयोदशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष व्रत करने का विधान है। मान्यता है कि त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव की आराधना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मंगलवार के दिन पड़ने वाली त्रयोदशी तिथि को भौम प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि October 2024 में शुक्ल पक्ष का प्रदोष व्रत कब है, 15 या 16 October को शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, व्रत की विधि क्या है, पूजा का समय क्या रहेगा और जानिए कहाँ रहेगा शिव का वास। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रदोष व्रत के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें, घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें, उसके पश्चात व्रत का संकल्प लें। प्रदोष व्रत की पूजा शाम के समय प्रदोष काल में करने का विधान है, इसलिए शाम के समय एक बार पुनः स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। उसके पश्चात भगवान शिव की पूजा आराधना करें। घर पर ही या शिव मंदिर जाके भगवान शिव का जलाभिषेक करें। उसके पश्चात बेलपत्र, अक्षत, धूप, दीप आदि पूजन सामग्री अर्पित करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का मन ही मन जाप करें। इसके पश्चात भगवान शिव को चंदन का लेप लगाएं। प्रदोष व्रत की कथा को पढ़े या सुने, भगवान शिव को भोग लगाएं, भगवान शिव की आरती करें। October 2024 में शुक्ल पक्ष का प्रदोष व्रत 15 October 2024 दिन मंगलवार के दिन है। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर इक्यावन मिनट से आठ बजकर इक्कीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे तीस मिनट की। शिव का वास रहेगा नंदी पर रात के बारह बजकर उन्नीस मिनट तक, उसके बाद भोजन में रहेगा। अश्विन शुक्ल त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 15 October की सुबह तीन बजकर बयालीस मिनट पर और समाप्ति होगी रात के बारह बजकर उन्नीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।